बता दूँ क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले किसी भी स्टूडेंट को अगर गुरुकुल ज्वाइन करना है, आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर्स दे रखे हैं, यहाँ आपको हॉस्टल, क्लासेस, लाइब्रेरी, खाना, स्टडी रूटीन, गाइडेंस, डाउट सब कुछ एक जगह मिलता है। अगर आप मेंस की तैयारी करना चाहते हैं आ जाओ, प्री की तैयारी करना चाहते हैं, 2025 की तैयारी करना चाहते हैं आ जाओ, मैं करा दूंगा सारी सुविधाओं के साथ, ठीक है, कंप्लीट तैयारी। और अगर आप लोग सीपीओ मेंस का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं या सीजीएल मेंस का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, पेड कोर्स जिसमें मैं आपको डेली ग्रुप में टारगेट भी देता हूं, तो आप भाई साहब यहां पे आके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। सीपीओ मेंस मास्टर बैच है, ऐसे ही सीजीएल मेंस मास्टर बैच है, ठीक है। क्रैश कोर्स अलग है, मास्टर बैच अलग है, इसमें डाउट्स भी मिलते हैं आपको और इसमें आप लोगों को क्या है कि टारगेट भी मिलता है, सब कुछ मिलता है, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर्स आपके पास यहाँ पे है। ये हमारा OPEN STUDY APP है, OPEN STUDY APP dot com website है हमारी, और ओपन स्टडी गुरुकुल टेलीग्राम चैनल है, ये जरूर ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे पीडीएफ मिलती है आपको, ठीक है। और साथ के साथ englishbyaniljadon Telegram channel आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे भी आपको रेगुलर पीडीएफ और क्विजेस मिलते हैं। चलिए अब सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं।
मैंने दो टाइप ऑफ क्वेश्चन डाले हैं, ठीक है ना। एक तो आपको मिलेंगे fillers, fill in the blank, ठीक है ना, एक तो फिल इन द ब्लैंक मिलेंगे, उसके बाद एरर के क्वेश्चंस मिलेंगे। तो चलो करते हैं, सिंपल सी बात है, कुछ नहीं है उसमें खास, और जो जो यूज होगा, जो जो मैंने सिखाया है वो सब इसमें इस्तेमाल होगा, ठीक है ना। अरे यार पहले ये आंसर दिख गया आपको, कोई बात नहीं। आ, इसमें एक दो कॉन्सेप्ट अगर कोई छूटा भी होगा ना वो भी डिस्कस हो जाएगा, समझ रहे हो ना। जैसे पहला क्वेश्चन है, dash life he lives here is hard. अब देखो कोई भी noun हो, जब तक वो कॉमनली यूज होता है तब तक हम उससे पहले कोई आर्टिकल यूज नहीं करते हैं, लेकिन जैसे ही उस noun को हम पर्टिकुलरली यूज करते हैं, समझ रहे हो ना, पर्टिकुलरली यूज करने का मतलब सिंपल सा ये होता है कि हमने उसको स्पेशल बना दिया, ठीक है, क्या कर दिया, स्पेशल बना दिया। अब जैसे ही स्पेशल हो जाएगा तो क्या होगा भाई, उससे पहले डेफिनेट आर्टिकल दा आ जाएगा, बस इतना ही करना है आपको। अब तो यहां पे दा लगा दिया आपने, क्या वो लाइफ जो वह जी रहा है वो कठिन है। तो ये सारी लाइफ की बात नहीं कर रहा, दुनिया देश दुनिया की लाइफ की बात नहीं कर रहा, ये सिर्फ उसी की लाइफ की बात कर रहा है जो वो जी रहा है वो कठिन है। तो ये पर्टिकुलर लाइफ हो गई, ठीक है ना। Dash pens that are on the table are mine, dash pens that are on the table are mine. तो यहां पे क्या करना है, यहां पे भी द का यूज करना है, क्योंकि वे पेन, वे पेन वे पेन जो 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 उस टेबल पे पड़े हुए हैं, तो यानी कि स्पेशल हो गए ये पेन। भाई वे पेन जो टेबल पे पड़े हुए हैं वो मेरे हैं, इसका मतलब ये स्पेशल हो गए, तो स्पेशल है तो द लगाना पड़ेगा यहां पे भी। दिस इज द बेस्ट होगा भैया, ये सुपरलेटिव डिग्री है। सब कुछ सिखाया था कि सुपरलेटिव डिग्री से पहले भी द का यूज किया जाता है, सिखाया था, एडजेक्टिव में भी सिखाया था, यहां पे भी सिखाया था, ठीक है ना। ये भी देखो यूएसएसआर, ये तो साफ साफ दिखाया था मैंने, यूनियन कंट्रीज के नाम से पहले हम द का यूज करते हैं, यूएसए, यूके, यूएसएसआर, यूएई, इनके नाम से पहले, क्योंकि ये यूनियन कंट्रीज होते हैं, संयुक्त राज्य। राम इज द बेस्ट होगा, क्यों होगा, रीजन भी पता होना चाहिए। सुपरलेटिव डिग्री से पहले द का यूज किया जाता है, आर्टिकल द का यूज किया जाता है। देखो पुअर क्या है मेरे भैया, ये एडजेक्टिव है, और जब हम एडजेक्टिव को वर्ब से पहले यानी कि सब्जेक्ट की जगह यूज करते हैं तो हमें उससे पहले द का यूज करना पड़ता है। द प्लस एडजेक्टिव क्या होता है भैया, noun बन जाता है। द प्लस एडजेक्टिव noun बन जाता है, वो भी प्लूरल वाला। मैंने बताया तो द रिच मतलब सारे अमीर, द पुअर मतलब सारे गरीब, समझ रहे हो ना। हाँ, तो the poor are happy, that is the book होगा, ये वही किताब है, दैट इज द बुक, ये पर्टिकुलर बुक है। क्यों, आगे लिखा हुआ है दैट, जो है ना, जो यू प्रॉमिस टू लैंड, ये वही किताब है जिसके लिए तुमने वादा किया था देने के लिए, है ना, तो ये पर्टिकुलर बुक हो गई, पर्टिकुलर है तो द आना चाहिए। डेफिनेट केस में हम डेफिनेट आर्टिकल यूज करते हैं, दैट्स इट। जब भी किसी noun का केस स्पेशल हो जाएगा वहां हमें डेफिनेट आर्टिकल लगाना ही पड़ेगा। डैश सन, अब देखो यहां पे एक कॉन्सेप्ट है जो मैंने शायद पिछली क्लास में आपको सिखाया नहीं है। एक कॉन्सेप्ट आप लोग यहां पे लिख लीजिएगा सभी लोग, ठीक है ना, ये कॉन्सेप्ट छूट गया है आपका, तो यहां पे आप लिखोगे the is used, definite article the is used before, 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 the is used before the names of, the names of celestial bodies, celestial bodies, जितने भी सेलेशियल बॉडीज होती हैं उनके नाम से पहले द का यूज किया जाता है। और डायरेक्शन के नाम से पहले तो द का यूज होता ही, ये तो मैंने आपको सिखा दिया, तो ये तो डायरेक्शन है, तो इसका, इसके नाम से पहले तो द आएगा ही आएगा। यहां पे सन से पहले भी द का यूज होना चाहिए, क्योंकि सन क्या है, एक सेलेशियल बॉडी है, खगोलीय पिंड, खगोलीय पिंड, जो खगोल में, अंतरिक्ष में जितने भी पिंड हैं, जैसे सन, मून, ठीक है, अर्थ, इन सबसे पहले द का यूज होता है। यहां पे भी द का यूज होगा और यहां पे भी द का यूज होगा, क्योंकि सेम ही क्वेश्चन है, वहां पे राइज हो रहा है, यहां पे सेट हो रहा है, तो दोनों से पहले द का यूज होगा, ठीक है। अब देखो बाइबल एक किताब है, फेमस बुक हो या रिलीजियस बुक हो, तो उसके नाम से पहले हमें द का यूज करना पड़ता है। The Bible is a holy book, तो बाइबल एक फेमस बुक है, ये मैंने आपको सिखाया था कि कोई भी फेमस किताब है या फेमस रिलीजियस बुक है, उसके नाम से पहले द का यूज करते हैं। Mister Bose is dash European. अब यूरोपियन का जो साउंड है वो ऐसे करके आता है, यूरोपियन। तो यूरोपियन में यह आ रहा है, यह मतलब ए आ रहा है, ठीक है, ए यूरोपियन, ए यूरोपियन, समझ गए ना? हाँ जी। It is an easy task, it is an easy task, it is an easy task. Which is dash highest mountain in India. कौन सी सबसे हाईएस्ट माउंटेन है भाई? देखो यहां पे जो हाईएस्ट है वो क्या है? Superlative degree. अब सुपरलेटिव डिग्री है तो यहां पे भी डेफिनेट आर्टिकल द का यूज होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ। I bought dash umbrella. Umbrella का जो साउंड है वो अ यानी कि वॉवेल साउंड है, ठीक है, अम्ब्रेला वॉवेल साउंड है तो यहां पे भी एन अम्ब्रेला होगा। क्या होगा भैया? एन अम्ब्रेला होगा, ठीक है ना। I bought an umbrella yesterday. Mahabharat is a religious book, तो महाभारत से पहले भी आपको डेफिनेट आर्टिकल द का यूज करना पड़ेगा। जिस भी रिलीजियस बुक का नाम लिखा होगा उससे पहले द का यूज होता है, या फेमस बुक है तो उसके नाम से पहले भी द का यूज होता है, किसी भी किताब किताब का नाम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताओ। मिस्टर प्रशांत हैड रीड। अब देखो वेदास भी तो बुक ही है, फेमस रिलीजियस वेद जो होते हैं ना, तो वेदास से पहले भी द का यूज करना है, ठीक है ना। यहां पे भी द हो जाएगा। वेदास जो होता है ना, वेद, वेद पुराण, ये डैश हिमालयाज लाई मतलब पड़ा हुआ है, लेटा हुआ है, to the north of India. देखो हिमालयाज जो है वो माउंटेन रेंज है और रेंज के नाम से पहले हम द का यूज करते हैं, मैंने बताया था। तो यहां पे भी द का यूज होगा, द हिमालयाज, द हिमालयाज, ठीक है ना।
बताओ। Dash Ganges falls into dash bay. अब देखो बे ऑफ बंगाल है तो उसमें भी द का, भाई किसी भी खाड़ी का नाम है तो भी द आएगा, और किसी भी रिवर का नाम है तो भी द आएगा, दोनों में द आएगा। द वे ऑफ बंगाल दोनों में द आएगा। The sailors went to dash Arabian Sea, ये किसी समंदर का नाम है, सी का, अरेबियन सी, तो यहाँ पे भी भाई मैंने सबसे पहला कॉन्सेप्ट यही सिखाया था, the is used before the names of river, canal, sea, ocean, group of island, political parties, newspaper, magazines, ये सबसे पहले द का यूज किया जाता है, मैंने बताया था। Srinagar is situated to dash of India. देखो नॉर्थ क्या है, north is the name of direction, और डायरेक्शन के नाम से पहले हमें द का यूज करना होता है, तो डायरेक्शन के नाम से पहले द का यूज करना होता है, तो यहां पे भी द का यूज होना होता है, ठीक है ना। हाँ जी। Apples are sold by dozen, by the dozen, जो भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट होता है तो उससे पहले द का यूज करते हैं। वैसे यहां पे डजन से पहले द यूज होना नहीं चाहिए, बाय डजन होता है, ठीक है। हाँ, नो आर्टिकल, बट कोई नहीं, आप यूज कर सकते हैं यूनिट के सेंस में, by the dozen. Do not harass dash downtrodden, the downtrodden, adjective हो गया ना, एडजेक्टिव से पहले द। जो भी निचले कास्ट के लोग होते हैं उनको हैरास नहीं करना चाहिए, ये एडजेक्टिव है, द प्लस एडजेक्टिव, दलित लोग होते हैं। Kalidas is known as the Shakespeare, ये तो एग्जैक्टली मैंने सेम टू सेम आपको एग्जांपल भी दिया था कि जब भी हम किसी प्रॉपर noun का कंपेरिजन करते हैं किसी दूसरे प्रॉपर noun से, तो उससे पहले द का यूज किया जाता है, ठीक है। Kashmir is the Switzerland of India, example दिया था कल की लास्ट क्लास में ही, इससे पिछली क्लास में, द स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया। दो प्रॉपर noun का कंपैरिजन करते हैं तो बाद वाले से पहले द का यूज करते हैं जिससे कंपेयर किया जाता है, ठीक है। फ्रेंच हैव, अब देखो French have offered to help India, मतलब भारत की हेल्प करने के लिए ऑफर किया है किसने, फ्रेंच ने। तो फ्रेंच के लोगों ने, मतलब फ्रांस के लोगों ने, यानी कि फ्रेंच एक लैंग्वेज है, लेकिन अगर इससे पहले द लगा दोगे तो वहां के, अब भाई लैंग्वेज थोड़ा ना भारत की मदद कर सकती है, वहां के लोग ही तो करेंगे। तो the plus language is equal to people. Turn to the left, क्योंकि लेफ्ट क्या है, डायरेक्शन, डायरेक्शन के नाम से पहले हमें द का यूज करना होता है, ठीक है ना।
Do not make a noise, ये कोलोकेशन है, लास्ट क्लास में सिखाया था। कुछ fix phrases, make a noise होता है, fix phrases, fixed phrases. He can play on the violin. Violin क्या है? ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, तो the is use before the names of musical instruments and invented things. ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, तो इसके नाम से पहले भी द का यूज करना पड़ेगा। द वायलिन हो जाएगा, द गिटार हो जाएगा, द टैबूर हो जाएगा, tabla. I shall be back in an hour, R N R, R sound होता है ना, आर आर, तो एन आर, हावर नहीं होता, ये एन आर होता है। It is dash unit of measurement. अब यहां पे ए लगाएंगे क्योंकि भाई यूनिट ऑफ अब यूनिट ऑफ मेजरमेंट तो बहुत सारी होती हैं, उनमें से एक ये भी है, तो अ यूनिट ऑफ मेजरमेंट, ये एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। Professor Singh, a man who discovered the new drug that everyone is talking about, refused to give a press conference. बताइए इसका आंसर क्या होगा? ये अब एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन है। थर्टी क्वेश्चंस आपको मिले थे जिसमें आपने क्या पढ़ लिया, थर्टी क्वेश्चंस में आपने देखा क्या चीज, सारे के सारे एमसीक्यूज, ठीक है ना। अब इसका आंसर बताओ। देखो यहाँ पे जो ए मैन लगा हुआ ना, इसकी जगह आपको द मैन करना पड़ेगा क्योंकि आगे रिलेटिव प्रोनाउन लगा हुआ है और रिलेटिव प्रोनाउन में वो उसको डेफिनेट कर देते हैं, ठीक है। हु लगा हुआ ना, तो I Professor Singh the man who discovered, ये प्रोफेसर सिंह वही व्यक्ति हैं जिन्होंने डिस्कवर किया है, ठीक है ना। Leave your coats in the cloak room, don't bring them into theatre. अब देखो थिएटर क्या है, इनटू द थिएटर होगा क्योंकि थिएटर क्या है, सिनेमा या थिएटर जो है वो भी क्या होते हैं, ये इन्वेंशन है, और इन्वेंशन के नाम से पहले हम, इन्वेंशन के नाम से पहले हमें द का यूज करना होता है। I hit my thumb with a hammer when I was hanging the picture. जब मैं पिक्चर को हैंग कर रहा था तब मेरा अंगूठा क्या हो गया, चोटिल हो गया, मैंने अपने अंगूठे में चोट मार दी। अब देखो थंब जो है वो क्या है, एक बॉडी पार्ट है। मैंने आपको ये बताया था कि बॉडी पार्ट के नाम से पहले द का यूज करते हैं, ठीक है ना। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे पॉजेसिव एडजेक्टिव दे रखा है। अगर पॉजेसिव एडजेक्टिव होगा पॉजेसिव एडजेक्टिव होगा तो हमें द का यूज नहीं करना होता, क्योंकि पॉजेसिव एडजेक्टिव या एपोस्ट्रोफी एस के बाद तो द अब ऐसे भी नहीं आता। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। One of my best friends advised me to take a taxi, another said that there was quite good bus. मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाया था बहुत इंपॉर्टेंट, ए आर्टिकल ए और एन का, ठीक है, ये वही है। बताओ। हाँ देखो, हमने यहाँ पे, मैंने एक चीज सिखाई थी, देयर वाज अ क्वाइट है, टू है, सो है। यहाँ पे क्वाइट टू यानी कि जो एडवर्ब है उसके बाद में आर्टिकल यूज करते हैं, क्वाइट अ गुड, जैसे have a good, quite a good bus service, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी में गलती हो जाएगी, ठीक है। हाँ, at Haridwar the first thing that hits the eye is the presence of the Ganga. जब भी आप हरिद्वार में जाओगे तो सबसे जो अच्छी चीज है जो आंखों में पड़ती है सबसे पहले वो है गंगा। तो ऑब्वियसली फर्स्ट एक ऑर्डिनल नंबर है, यहाँ पे द का यूज होता है, सब कुछ ठीक है, इसमें कोई गलती है ही नहीं है, इसमें कोई गलती है ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई यानी कि नो एरर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए। Never have I seen such girl, such a girl, such के साथ व्हाट के साथ अगर कोई भी noun या एडजेक्टिव प्लस noun आता है तो हम उससे पहले आर्टिकल ए और एन यूज करते हैं, सच अ गर्ल। तो option B is the correct answer, such a girl हो जाएगा। Last night night I bought a pen, an ink pot, ink pot, a pencil and a soap नहीं होगा, and a bar of soap. Soap एक अनकाउंटेबल noun है, अनकाउंटेबल noun, तो या तो ए हटा दो या फिर अ बार ऑफ सोप कर दो, ठीक है ना। हाँ समझे, अ बार ऑफ सोप, क्योंकि सोप एक अनकाउंटेबल noun है, ये यूज नहीं हो सकता, तो सी वाले पार्ट में गलती होगी। He got the piece of information from one of the students but I could not believe in it. बताओ इसका आंसर कौन बताएगा। देखो द पीस ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं होता है, अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, ठीक है। A piece of information, information मिली है उसको एक चीज, किसी चीज की, तो अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, द पीस ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं। It being a nice day, a nice day, it being a nice day, be plus adjective plus noun, तो आपको यहां पे ए और एन यूज करना पड़ेगा। बीइंग अ टीचर, ठीक है, चाहो तो यहां पूरा ही लिख लो बीइंग, ये हमेशा आपको ध्यान रहेगा। Being a teacher, being a doctor, being a rainy day, being S, इस तरह से हमें क्या यूज करना होता है, आर्टिकल ए या फिर एन, समझ गए, उस एडजेक्टिव से पहले। noun होगा तब भी, अकेला noun है तब भी, या एडजेक्टिव प्लस noun है तब भी। Sanjay boasts of having good knowledge, have a good knowledge, have a good knowledge, have a good knowledge, have a good sense, have a good sense of humour, इस तरह से नहीं बोलते हैं। मैंने सिखाया था, को लोकेशन में ही सिखाया था, यानी कि लास्ट के जो फिक्स फ्रेजेस थे उसमें ये चीज सिखाई थी मैंने आपको। आप इससे जस्ट लास्ट वाली क्लास देखना, सबसे लास्ट वाली कॉन्सेप्चुअल क्लास, उसी में आपको ये सब मिल जाएगा, ठीक है। When Radha went to the college, भाई नहीं होगा, क्योंकि जब भी school, college, university, mosque, temple, church, इनको जब सेम पर्पस के लिए यूज किया जाता है तो आर्टिकल यूज नहीं होता। कल की क्लास में, लास्ट क्लास में सिखाया था, सेम पर्पस के लिए द का यूज नहीं होता, ठीक है। हाँ जी। Sudit, Sujit is the fri-, uh, friend of Amit's, but he is leading a miserable life these days. बताइए इसका आंसर क्या होगा भाई? मान लो सुजीत इज द फ्रेंड कैसे हो जाएगा, अ फ्रेंड होगा, मतलब भाई उसके और भी तो फ्रेंड होंगे अमित के, उसमें से एक सुजीत भी है। तो सिलेक्शन के लिए ए यूज करते हैं, पोजेशन के लिए द, ठीक है। सिलेक्शन के लिए आर्टिकल ए और ए यूज करते हैं, ए और एन, और जब कोई सेलेक्ट करते हैं बहुत सारी चीजों में से, और उस पर अगर पर्टिकुलर एक ही चीज पे पोजेशन है तो पोजेशन के लिए द का यूज किया जाता है। On Sundays my father stays in the bed till ten o'clock reading Sunday paper. अब देखो संडे पेपर क्या है बताओ। संडे पेपर एक न्यूज़पेपर है, और न्यूज़पेपर के नाम से पहले हम द का यूज करते हैं, तो यहां पे रीडिंग द संडे पेपर हो जाएगा। ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। The escaping prisoner camped in wood, but he did not light a fire because smoke rising from the wood might attract attention. बताओ भाई, एक बात बताओ, द एस्केपिंग प्रिजनर कैम्प्ड, जो एक क्रिमिनल था वो भाग गया, कैदी जो था भाग गया, उसने कैंप किया कहां पर? In wood, in a wood होगा, इन अ वुड एक जंगल में, इन अ वुड, इन वुड तो लकड़ी हो जाएगा, इन अ वुड का मतलब होता है एक जंगल में, ठीक है, हाँ, in a wood, not in wood. In wood का मतलब तो लकड़ी में हो जाएगा, वो तो गलत हो जाएगा, तो बी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी। In a history of India, in the history of, देखो यहाँ पे सिलेक्शन नहीं है, इंडिया की हिस्ट्री जो है, इंडियन रूलर की हिस्ट्री एक ही है, तो ये पर्टिकुलर इसमें आर्टिकल नहीं लगा सकते ए और एन, यहाँ पे लगाएँगे द, क्योंकि इसमें पोजेशन की बात हो रही है। ऑफ से पहले जो भी noun है अगर उस पर पोजेशन है तो द लगाएँगे, और अगर उसमें सिलेक्शन किया जा रहा है तो ए और एन लगा सकते हैं, ठीक है ना। They can not speak the French नहीं होगा, they can not speak French, क्योंकि French is just a language. If we are talking about language then we can't use definite article the before it. French अगर लैंग्वेज है तो द नहीं आएगा, english अगर लैंग्वेज है तो english अगर लैंग्वेज है तो द नहीं आएगा, लेकिन अगर लोगों की बात होती है तो द लगाते हैं। सिखाया था मैंने, हर वो चीज जो सिखाई है उसी के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। The father wants me to go into business, पिताजी चाहते हैं मुझसे कि मैं बिजनेस में इन्वॉल्व हो जाऊँ, तो द फादर कैसे हो जाएगा? द फादर कोई पर्टिकुलर noun नहीं बनाने, कॉमन noun भैया, कॉमन noun से पहले कोई आर्टिकल यूज नहीं करते हैं जनरली। जब इसको एब्स्ट्रैक्ट noun की तरह यूज किया जाता है, द फादर इन मी, तो द लगाएँगे। India is one of the hottest country, hottest superlative degree है, तो यहाँ पे द का यूज करना पड़ेगा, द हॉटेस्ट, समझे। We shall never forget, we shall never forget the immortal, the immortal Kunwar Singh. देखो ये एडजेक्टिव है, ठीक है, और अमर सिंह एक प्रॉपर noun है। अगर किसी भी प्रॉपर noun से पहले कोई एडजेक्टिव आता है, मैंने आपको सिखाया था, अगर किसी भी प्रॉपर noun से पहले कोई एडजेक्टिव आता है, जैसे the great Khali, the Rock Dwayne Johnson, ऐसे ही द इमॉर्टल कुंवर सिंह हो जाएगा एडजेक्टिव से पहले द। बहुत लॉजिकल सा क्वेश्चन है। एन वन आइड नहीं होगा, ए वन आइड होगा, क्योंकि वन का जो साउंड है वो वन, यानी कि व जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड दे रहा है, ठीक है ना, तो ए वन आइड होगा, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है ना। बस ये हो गया आपके 50 क्वेश्चन प्रैक्टिस। ऐसी ही 50 क्वेश्चन की एक और मैं क्लास आपको कराऊँगा नेक्स्ट क्लास में, वहाँ पे भी इसी तरह से डिस्कशन कराऊँगा। रिवीजन जरूर कर लेना, बहुत टफ चैप्टर है नहीं है तो इसमें बहुत ज्यादा मशक्कत आपको करनी पड़े, ठीक है। 50-50 क्वेश्चन की दो क्लास कर लो या एक ही 100 क्वेश्चन की 100 क्वेश्चन बहुत होते हैं करने के लिए, है कि नहीं।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है ओपन स्टडी परिवार में एक बार फिर से। ये है आर्टिकल की प्रैक्टिस क्लास सेकंड, ठीक है, दूसरी प्रैक्टिस क्लास है और इसमें फिर से हम 50 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। जो भी आर्टिकल की आपने कॉन्सेप्चुअल क्लासेस में जो कुछ सीखा है, आर्टिकल ए एन द का यूज, वो सारा का सारा बहुत ही इजी लेवल में यहाँ पे मैंने प्रैक्टिस करा रखा है। और इसकी प्रिंटेबल सीट भी आपको मिल जाएगी आपके ही कोर्स में। आप प्रिंटेबल पीडीएफ वाले ऑप्शन में जाके वहां से उसकी प्रिंट आउट चाहो तो निकलवा के खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहां से मैं डिस्कशन करा ही रहा हूं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, पहले के कुछ क्वेश्चंस होते हैं फिल इन द ब्लैंक के, क्योंकि फिल इन द ब्लैंक के ज्यादातर क्वेश्चन प्रेपोजिशन और आर्टिकल से पूछे जाते हैं। 2022 के सीजन में तो इतने सारे क्वेश्चन पूछे गए, हद से ज्यादा। तो चलो यहां पे बताओ ए एन द तीनों में से तीन ही ऑप्शन है, आपको तीनों में से कोई भी एक आर्टिकल यूज करके बताना है कि कौन सा आना चाहिए। आउल से पहले आप क्या लगाओगे? ऑब्वियसली वाले बात है कि एन आएगा, क्योंकि आउल का जो साउंड होता है वो वॉवेल साउंड होता है, तो यहाँ पे एन आउल हो जाएगा। बहुत सिंपल सी चीज है, उल्लू होता है आउल, आपको पता ही होगा। I bought dash horse dash ox and dash buffalo. भाई सिंपल सी बात है, हॉर्स को ह से शुरू कर रहा है तो ए आएगा, ऑक्स को वॉवेल साउंड है तो एन आएगा, बफेलो में ए आएगा, सिंपल है। A N A, A N A, very simple. आगे चलो, the guide knows dash way. भाई जो भी गाइड होगा, मान लो गाइड कौन होता है, जैसे मैं आपको अगर सीजीएल के लिए गाइड करूंगा, इसका मतलब है मुझे सीजीएल का पूरा पैटर्न पता है, तो जिस चीज को मैं जानता हूं उसी चीज के लिए अगर मैं आपको आपको गाइड करूंगा तो उसको तो मैं पहले से जानता हूं ना। ये कोई कॉमन रास्ता नहीं है, ये कोई जनरल रास्ता नहीं है, ये वो रास्ता है जिसको गाइड जानता है, यानी कि ये स्पेशल है, गाइड पहले से उस रास्ते को जानता है। इट मींस यहां पर आपको डेफिनेट आर्टिकल द का यूज करना पड़ेगा। On the way, guide knows the way, उस रास्ते को जानता है। Honest man speak the truth. Speak the truth क्या होता है? ये एक फिक्स फ्रेज होता है, आप ये कह सकते हैं कोलोकेशन वाला ही पार्ट है, स्पीक द ट्रुथ। चाहो तो ये चीज उसमें अगर नहीं लिखी हो तो लिख लीजिएगा। स्पीक द ट्रुथ होता है, टेल अ लाई होता है, ठीक है ना। तो speak the truth. Copper is dash useful metal. अब देखो कॉपर जो है वो एक यूजफुल मेटल है, इसका मतलब यह है कि सिर्फ इकलौती कॉपर ही ऐसी मेटल है जो यूजफुल है या बाकी की और भी हो सकती है? और भी हो सकती है ना। इसका मतलब यूजफुल मेटल तो और भी है, ये उनमें से एक है। एक है मतलब ये किसी एक जनरल noun की बात हो रही है, तो हम यहां पे आर्टिकल ए यूज करेंगे, अ यूजफुल मेटल, क्योंकि इसके जैसी और भी चीजें हैं, ये स्पेशल नहीं है।
He is dash honour to his country, वो अपने सम्मान के लिए ऑनर है। यहां पे द भी लगा सकते थे, बट द इसलिए नहीं लगाएंगे क्योंकि यहां पे ये ऑनर जो है वो क्या हो जाएगा, एक एब्स्ट्रैक्ट noun है, और एब्स्ट्रैक्ट noun से पहले हम डेफिनेट आर्टिकल द नहीं यूज करते। The children found dash egg in the next nest, बच्चों को पाया एक एग, तो एन एग हो जाएगा, एग का साउंड वॉवेल है तो एन एग होगा। English is an easy language, भाई इजी का जो साउंड है वो इजी, इजी लैंग्वेज, तो ई क्या है, वॉवेल साउंड है कि नहीं है। एक और देखो द सन, द सन, क्योंकि सन क्या है, एक ब्रह्म खगोलीय पिंड है, सेलेशियल बॉडी है, बताया था कल की क्लास में, इससे पिछली क्लास में, सेलेशियल बॉडी है, सेलेशियल बॉडी के नाम से पहले हम द का यूज करते हैं, ठीक है। साइंस ब्राइटली, समझ गए। French is dash language of dash people of England. देखिए जरा, पहली बात तो जो इंग्लैंड के लोग हैं, मतलब French is dash language, the language of the people, दोनों में ही द आएगा क्योंकि पर्टिकुलर लोग हैं, पर्टिकुलर english वो, वो है, पर्टिकुलर लोग हैं, पर्टिकुलर लैंग्वेज है, दोनों ही चीजें पर्टिकुलर है, तो दोनों में ही द का यूज होगा, ठीक है ना। Rohit is an untidy, untidy, untidy का जो साउंड है ना वो अनटाइडी, तो अनटाइडी का साउंड वॉवेल है, तो एन अनटाइडी बॉय यानी कि गंदा, गंदा आदमी जो होता है ना उसको बोलते हैं अनटाइडी। जय हिंद सभी को, सभी को गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएं। I have come without dash umbrella, an umbrella, without an umbrella. आसान आसान से सवाल है भाई, ज्यादा कुछ है नहीं है, बस छोटी छोटी चीजें आराम से कर सकते हैं। देखो यहां पे थोड़ी सी चीजें आपको समझनी है, जैसे lion is dash king of beast, जो शेर होता है वो सभी जानवरों का क्या होता है, राजा होता है। अब देखो इसमें लॉयन से पहले चाहो तो आप ए लगा सकते हैं, चाहो तो आप दा लगा सकते हैं, चाहो तो आप कुछ मत लगाओ। क्यों, रीजन मैं बताता हूं। यहां पे सबसे पहले आप क्या लगाओगे, यहां पे दा लगाओगे और यहां पे, यहां पे भी दा लगाओगे, दोनों में दा लगाओ। यहां पे आप चाहो तो लॉयन से पहले कोई भी आर्टिकल अगर आप यूज नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। यहां पे भी आप ए लगा सकते हैं, ए किंग ऑफ बीस्ट, लेकिन मेरे हिसाब से सर कंफ्यूजन ना हो ऐसा कुछ आइडिया बता दो, तो आप यहाँ नो आर्टिकल, यहाँ पे द यूज करोगे। यहाँ पे क्योंकि राजा है बीस्ट का तो भाई पोजीशन की बात हो रही है तो द लगाएंगे ही। अब यहाँ पे द भी लगा सकते हैं क्योंकि और कोई राजा होता नहीं है और कॉमन noun है, इसलिए कोई भी आर्टिकल नहीं भी यूज करोगे तो भी चलेगा, ठीक है ना।
Ceylon is dash island, an island, क्योंकि आइलैंड का जो साउंड है वो क्या है, आइलैंड, एन आइलैंड हो जाएगा, ठीक है भैया। India is dash home of the tiger, the home of the tiger होगा। मैंने बताया था कि अगर किसी noun पे किसी दूसरे noun का पोजेशन होता है तो वहां पे हम डेफिनेट आर्टिकल द का यूज करते हैं, ठीक है ना। हाँ जी। I suppose he has dash home, he has a home होगा, अ होम, क्योंकि द तो आएगा नहीं, एन आएगा नहीं साउंड के अकॉर्डिंग, तो ए आना चाहिए, a home. Dash India of today differ from dash India of India. देखो यस्टरडे, सॉरी, आज का भारत कल के भारत से काफी अलग है। अब अलग है का मतलब क्या हो गया पता है कि भारत जो है वो है स्पेशल। वैसे तो भारत कॉमन noun है, मतलब प्रॉपर noun है, तो आर्टिकल यूज नहीं होना चाहिए, लेकिन ये आज के भारत और कल के भारत की बात कर रहा है, इसका मतलब ये पर्टिकुलर noun की तरह यूज होगा। द भारत ऑफ टुडे, आज का भारत कल के भारत से बेहतर है या डिफरेंट है, तो दोनों जगह द का यूज करेंगे। जब भी हम किसी noun को पर्टिकुलरली यूज करते हैं तब हम द का यूज करते हैं, फिर चाहे वो कुछ भी हो। जैसे प्रॉपर noun से पहले द नहीं आता, राम से पहले द नहीं आता, लेकिन राम ऑफ रामायण करेंगे तो द राम ऑफ रामायणा करना पड़ेगा, क्योंकि वहां वो राम स्पेशल हो गए, ठीक है। He is not dash mister A K Verma whom you know. अब आप किसी मान लो ए आर रहमान जो है, कौन है, सिंगर है, माँ तुझे सलाम जो गाना गाया है उन्होंने, ठीक है। अब कोई एक व्यक्ति ए आर रहमान आ जाए मेरे पास और किसी व्यक्ति ने ए आर रहमान को देखा नहीं है, मैंने कहा आइए ए आर, ए आर रहमान जी, तो वो क्या करेगा, वो शॉक्ड हो जाएगा, अच्छा यही है वो, अच्छा ये ए आर रहमान है, अरे ये वो ए आर रहमान नहीं है। मान लो मोदी जी आ जाए, मोदी जी आइए, तो आप कहोगे अरे ये मोदी जी हैं, नहीं ये वो मोदी नहीं है जिसकी बात कर रहे हो आप, तो ये वो मोदी नहीं है जिसको आप जानते हैं, इसका मतलब है ये वो ए के वर्मा नहीं है जिसको आप जानते हैं, मींस कि ये ए के वर्मा पर्टिकुलर हो गया। He is not the A K Verma whom you know, ये वो वाला ए के वर्मा नहीं है जिसको आप जानते हैं, इट मींस ये पर्टिकुलर है, तो यहाँ पे द लगाना पड़ेगा। देखो an apple cart is dash historical novel. अब यहाँ पे जो एप्पल कार्ट है वो एक हिस्टोरिकल नोबल का नाम है, हम लोग क्या करते हैं एन लगा देते हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं लगाना है क्योंकि यहाँ पे ये कोई एप्पल की बात नहीं हो रही, ये पूरा एक नाम है, ये किसी किताब का नाम है द एप्पल कार्ट।
ये क्या है? ये बुक का नाम है, एक नॉवेल का नाम है, ठीक है ना। तो नाम से पहले भाई नाम उसके नाम में ऑलरेडी लगा हुआ है द, जैसे द अरेबियन नाइट्स, ऐसे ही the apple cart is a book. यहां पे ए लगाएंगे क्योंकि हिस्टोरिकल नॉवेल और भी है, हिस्टोरिकल नॉवेल और भी है, तो उनमें से एक ये भी है। Dash boy met dash man with dash elephant and. जब भी हम किसी noun को पहली बार यूज करते हैं तो इंडेफिनिटली यूज करते हैं, जब उसी noun को दोबारा यूज करते हैं सेम सेंटेंस में तो फिर वो डेफिनेटली यूज होता है। जैसे यहाँ बॉय को हम नहीं जानते अभी तक तो ए लगाएंगे, a boy met a man with an elephant, तो यहाँ पे तो इंडेफिनिट आर्टिकल आएगा तीनों में। उसके बाद एंड द बॉय, वही लड़का, सॉ द मैन, उसी इंसान को देखा, फीड डैश एलिफेंट, उसी एलिफेंट को खिलाते हुए। तो बाद में जो noun यूज हो रहे हैं वही सेम noun, तो उनसे पहले द का यूज करना पड़ेगा। पहले तीनों में ए, ए और एन, बाद के तीनों में द, द, द। ऐसे ही एक और बड़ा सा सेंटेंस आ गया, देखो इसमें बहुत सारे ब्लैंक बने हुए हैं। सेम फॉर्मूला इसमें अप्लाई करना है कि जब भी हम किसी noun को पहली बार यूज कर रहे हैं, जैसे ट्रेवलर है, पहली बार यूज होगा तो ए आएगा। A traveller followed a path through a forest and came to a bridge over a river. ठीक है, यहां खत्म हो गया। अब यहां से दोबारा से वही सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है। ही, ही मतलब ट्रेवलर, तो ये ही मतलब हो गया ट्रेवलर, तो ये ट्रेवलर ही क्रॉस्ड द पाथ, इसने उस पाथ को क्रॉस किया, उसी पाथ, हाँ, ही क्रॉस्ड द ब्रिज, सॉरी जो भी ब्रिज है उसको क्रॉस किया, ओवर द रिवर, यहाँ पे भी वही नदी है जो पिछले बात हो चुकी है, and was glad to leave the path, यहाँ पे भी पाथ से पहले द लगा दिया, द फॉरेस्ट, क्योंकि जो noun दोबारा यूज हो रहा है वो डेफिनेटली यूज हो रहा है, पहली बार यूज हो रहा है वो इनडेफिनेटली यूज हो रहा है, ठीक है ना। हाँ जी, आगे देखो, अगला क्वेश्चन बताओ। डैश वन आइड मैन, ये तो एग्जाम्पल में भी दिया था, अ वन आइड मैन होगा, कुछ लोग एन लगा देते हैं, इसका जो साउंड है वो वन है, वन आइड मैन, तो ए वन आइड मैन होगा, एक आंख का आदमी। Mister Gupta is an MP, क्योंकि एमपी का जो साउंड होता है ना वो ये होता है, ठीक है, तो यहां पे एन आ जाएगा, N MP. Mister Munna Shukla is dash M L A, M L A फिर से यहां पे भी एन आएगा, ठीक है, यहां पे भी एन एम एल ए ऐसे आएगा।
Dash man is intelligent, a man, man is intelligent, नहीं यहाँ पे कोई आर्टिकल नहीं आएगा, नो आर्टिकल। पता है क्यों? क्योंकि ये ना, ये सब पे एक साथ अप्लाई हो रहा है, अप्लाई टू ऑल, ये apply to all at the same time, at the same time, ये एक ही समय पे पूरे संसार के सभी लोगों पे अप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पे हमें कोई आर्टिकल यूज नहीं करना है, यहाँ पे हमें कोई आर्टिकल यूज नहीं करना है, क्योंकि मैन इज इंटेलिजेंट क्रिएचर, ये जो इंसान है वो सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट क्रिएचर है पूरी धरती पे। तो इसका मतलब हो गया क्या कि ये सब पे अप्लाई हो रहा है, तो नो आर्टिकल, ठीक है। हाँ, यहाँ पे एक और ब्लैंक बना हुआ है, यहाँ पे दो ब्लैंक हैं, यहाँ पे एन आएगा, ठीक है, दो ब्लैंक है, इसमें एक ब्लैंक छूट गया है, ठीक है ना, यहाँ पे एक ब्लैंक छूट गया है, एन इंटेलिजेंट क्रिएचर होगा, वही मैं कहूँगी इसमें तो एन आना चाहिए। देखो इसमें Mohan is an honest boy हो जाएगा, क्लियर है, एन ऑनेस्ट बॉय, सब कुछ तो क्लियर है, इसमें ज्यादा कुछ है ही नहीं है। ए एन ही तो फिल करना है, A N the. He will return after dash hour, एक घंटे के बाद लौटेगा, एन आर होगा, आफ्टर एन आवर, ठीक है ना। An owl is a bird, उल्लू जो होता है वो एक बर्ड है, एक पक्षी है, जानवर नहीं है, ठीक है ना। An owl is a bird, ठीक है, कोई दिक्कत? Mister Sinha is dash engineer, an engineer, यहां पे भी एन आएगा, एन इंजीनियर हो जाएगा। Buxar is a historical place या हिस्टोरिकल टाउन, हिस्टोरिकल भैया वॉवेल नहीं है, कॉन्सोनेंट है, ठीक है, तो ए आएगा। ये हो गया आपके फिल इन द ब्लैंक के क्वेश्चन समाप्त। अब आ जाते हैं आपके एरर डिटेक्शन के। तो बताओ इसमें पहला क्वेश्चन आपके सामने, बताओ भाई, सब लोग देख लो इसमें क्या गलती लग रही है और उसी के हिसाब से आप मुझे बता दीजिएगा। देखो ये कह रहा है the remedy lies in promoting values of humanism. हमने पढ़ा था कि जब भी हम किसी noun का पोजीशन यानी कि ऑफ लगा रखा है, एक noun है फिर ऑफ लगा हुआ है, उसके बाद noun है, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, द का यूज करेंगे जब पोजीशन की बात होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे वैल्यूज से पहले द का यूज करना पड़ेगा, the values of humanism, option B, option B, ठीक है ना।
When the house was set on the fire, set on the fire नहीं होता है, सेट ऑन फायर होता है। ये फिक्स फ्रेजेस में मैंने आपको सिखाया था, सेट ऑन फायर होता है ओनली, आग लगाना, सेट ऑन द फायर नहीं होता है। फिक्स्ड फ्रेजेस में सिखाया था कोलोकेशन सबसे लास्ट वाली क्लास में, लास्ट में कुछ phrases with article without article मैंने सिखाए थे। A first step in a relation, sorry, rational solution to any problem is the recognition of the fact that a problem exists. बताओ इसमें क्या गलती लग रही है भाई? फर्स्ट जो होता है वो ऑर्डिनल नंबर होता है, किसी भी ऑर्डिनल नंबर से पहले, ऑर्डिनल नंबर से पहले हम द का यूज करते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। तो ए फर्स्ट नहीं होगा, क्या होगा? The first step. Little knowledge of music, फिर से वही चीज, लिटिल नॉलेज, भाई द लिटिल नॉलेज होगा क्योंकि अ लिटिल द लिटिल ये एडजेक्टिव में आपने पढ़ा होगा, अ लिटिल द लिटिल में क्या फर्क होता है। पहली बात तो देखो यहाँ पे ऑफ लगा हुआ है तो इस noun पे पोजीशन है तो भी द लगाओगे। दूसरी चीज जो भी उसके पास है, यहाँ पे लिखा हुआ है दैट ही पजेस्ड, जो भी उसके पास, जो भी, जितना भी, जो भी है, इसके लिए हम क्या लगाते हैं? द लिटिल द फ्यू। ये हम कहां पढ़ते हैं बताओ? द लिटिल या फिर द फ्यू यूज करते हैं। ये एडजेक्टिव टॉपिक के अंदर मैंने आपको पढ़ाया होगा। लिटिल फ्यू से पहले द कब आता है? जो भी है सारा, जो भी है सारा, जितनी भी नॉलेज उसके पास है वो सारी, तो उसके लिए हम द लिटिल द फ्यू लगाते हैं, तो यहाँ पे हमने लगा दिया। दो दो कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हो रहे हैं, चाहो तो ऑफ से पहले वाले noun के पहले आप द लगा सकते हैं, पोजीशन है तो। Don't talk to him, he always remains in temper these days. In temper नहीं होता है, इन अ टेम्पर होता है। ये सब कोलोकेशन में मैंने पढ़ाया था, इन अ टेम्पर होता है, फिक्स्ड इन अ टेम्पर होता है, समझे? तो सी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी। He boasts of having a good knowledge, have a good knowledge, have a good sense, have a good deal, ऐसे करके have a good knowledge, option number B. ठीक है भाई। इट वॉज बाय मिस्टेक होता है, बाय अ मिस्टेक नहीं होता है, बाय मिस्टेक, समझे? सिंपली।
By mistake, option number B इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, these orders of the manager may put the lives of 2000 workers in a danger. In a danger, बताइए इन अ डेंजर होता है या इन डेंजर होता है? खतरे में डाल देना। ये सब कोलोकेशन के क्वेश्चन है भैया, मैंने दूसरी क्लास इसीलिए आप लोगों के लिए लगाई है ताकि कोलोकेशन के प्रॉपर यूजेस आपको यहाँ पे देखने को मिले। अगर आपको ये नहीं पता है कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ तो लास्ट क्लास जाके देख लेना, जो भी मैंने आपको पढ़ाया है आर्टिकल कॉन्सेप्ट्स, उसके लास्ट में ये सब फ्रेजेस लिखाए थे विद आर्टिकल विदाउट आर्टिकल, उसमें मिलेंगे ये। I inspired him to take the hurt, to take the hurt नहीं, टू टेक हर्ट होता है, ठीक है, टू टेक हर्ट होता है या टू लूज हर्ट होता है। टू टेक हर्ट ये ईडियम होते हैं, टू लूज हर्ट ये ईडियम होते हैं। In my opinion it is not the failures that have made him lose the heart नहीं होता है, लूज हर्ट होता है, लूज द हर्ट नहीं होता है, लूज हर्ट, ठीक है ना। यहां पे भी सी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी, ये भी कल की क्लास में लिखाया था मैंने, मतलब इससे पिछली वाले कोलोकेशन में ही फिक्स्ड फ्रेजेस में लिखाया था। The most happy marriage would be a union of a deaf man to a blind woman. A union, the union होगा भाई, अ यूनियन कैसे हो जाएगा? क्योंकि भाई जब ऑफ से पहले noun लिखा हुआ है सिंपली, ठीक है, ऑफ से पहले, तो यहां पे यूनियन से पहले द आएगा ना कि ए, ठीक है ना। तो सी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी, आंसर आपका सी हो जाएगा। John suggested to his brothers that they should go to the school regularly and do their homework sincerely. बताओ भाई, they should go to the school नहीं, they should go to school होगा, क्योंकि स्कूल सेम पर्पस के लिए यूज करा जा रहा है। सेम पर्पस अदर पर्पस वाला कॉन्सेप्ट सिखाया था, ये वही है। तो यहाँ पे द का यूज नहीं होना चाहिए।
After returning from the jail he has abandoned all the criminal activities. उसने सारे की सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज को त्याग दिया। इसका मतलब वो पहले क्रिमिनल था, क्रिमिनल था तो यहाँ पे जेल का सेम पर्पज में यूज हो रहा है, है कि नहीं? तो जब यहाँ पे सेम पर्पज के लिए यूज हो रहा है फिर तो यहाँ पे भी द का यूज नहीं होना चाहिए। तो ये बी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी, आंसर आपका बी। एक एक चीज मैंने आपको सिखा रखी है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सर पका रहे हैं, सर कुछ भी पढ़ा रहे हैं, सच जो भी पढ़ा रहे हैं मेरी समझ में नहीं आ रहा है, तो भाई आपका कोई इलाज नहीं है, क्योंकि मैंने जो कुछ भी सिखाया है आपको पिछली कॉन्सेप्चुअल क्लासेस में वही यहाँ पे पूछ रहा हूं, और जो सीख के नहीं बता सकता उसका फिर कोई कुछ नहीं कर सकता भाई। पहले मैं सिखा चुका हूं, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, टेस्ट ले रहा हूं, रिवीजन आपने नहीं करा है, पढ़ा नहीं है, आपको याद नहीं है, तो फिर इसमें कोई क्या ही करेगा आपका, बताओ। He was an atheist but nowadays he goes to the church नहीं, to church होगा, सेम पर्पस के लिए यूज हो रहा है। नो आर्टिकल जीरो आर्टिकल का पहला कॉन्सेप्ट यही है भैया, जाके पढ़ लेना। एक एक चीज बता रहा हूं कि कौन सी चीज कहां मिलेगी। फिर भी अगर किसी को लगता है कि समझ में नहीं आ रहा तो ये बहुत बड़ी चीज नहीं है। अगर ये चीज समझ में नहीं आ रही तो आगे तो तोते उड़ जाएंगे तुम्हारे। His father forbade him to go to cinema late at night. Cinema से पहले द का यूज होगा क्योंकि ये इन्वेंशन है भाई। ये सिनेमा क्या है? इन्वेंशन है, और इन्वेंशन के नाम से पहले द का यूज होता है, ठीक है। सी वाले पार्ट में गलती हो जाएगी। The fact that the compact car is better than conventional cars has been proved by its sales. The fact that the compact car is better than conventional cars has been proved its by its sales. बताइए इसमें क्या लग रहा है, कहां पर गलती है? वैसे तो इसमें कोई गलती है नहीं, फिर भी कहीं लग रही हो तो बताओ। कहीं पर भी कोई गलती नहीं। देखो द कॉम्पैक्ट कार ठीक है, कंपैरिजन हो रहा है, much better, everything is okay, कोई गलती नहीं है, आंसर ई हो जाएगा। There was little milk in the bottle and she gave it to the baby when it started weeping. जब कोई बच्चा रो रहा था तो उस बच्चे को वो सारा दूध दे दिया जो भी उस बोतल में था। तो यहाँ पे लिटिल मिल्क नहीं होगा, द लिटिल, जितना भी था, जितना भी था सारा दूध दे दिया उस बेबी को, ठीक है, उस बोतल में जितना भी था। He leads a very busy life so he goes anywhere by a car नहीं, बाय कार होता है भाई। ट्रांसपोर्टेशन के सेंस में जब भी बाय को यूज करोगे तो उसके बाद कोई आर्टिकल नहीं आता है।
Thanks to an insight and persistence of the local doctor, तो यहाँ पे एन नहीं आएगा, द आएगा। पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑफ लगा हुआ है, ऑफ के बाद noun लिखा हुआ है, ये रहा लोकल डॉक्टर, और उससे पहले जो भी noun होगा द का यूज करना पड़ेगा। तो आंसर हो जाएगा आपका ए। और वैसे भी इनसाइट जो है अंतरात्मा, तो उससे पहले आप ए और एन तो लगा नहीं सकते, अनकाउंटेबल noun है। इन अ आवर्स गलत हो जाएगा, इन एन आवर्स टाइम होगा, बहुत सिंपल है, इन एन आर, क्योंकि आर का जो साउंड होता है ना वो ये होता है, तो पहले वाले पार्ट में गलती, option A is the correct answer. ये हो गया आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट। उम्मीद करते हैं कि सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब इस तरह से मैंने आपको दो क्लासेस में प्रैक्टिस कराए हैं 100 क्वेश्चंस, बढ़िया एक्सप्लेन करके कि कौन सी चीज कहाँ कैसे कब क्या क्यों सब बता दिया। ऐसे ही जो आपने सीखा है उसका रिवीजन करके आप अपनी प्रिंटेबल सीट से क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो थैंक यू सो मच, शुक्रिया। मिलती है नेक्स्ट क्लास में कुछ और अच्छा से लेके। अगली क्लास आपकी मंडे को होगी, ठीक है। शुक्रिया, थैंक यू। चलिए,
अगर गुरुकुल ज्वाइन करना है, आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर्स दे रखे हैं, यहाँ आपको हॉस्टल, क्लासेस, लाइब्रेरी, खाना, स्टडी रूटीन, गाइडेंस, डाउट सब कुछ एक जगह मिलता है। अगर आप मेंस की तैयारी करना चाहते हैं आ जाओ, प्री की तैयारी करना चाहते हैं, 2025 की तैयारी करना चाहते हैं आ जाओ, मैं करा दूंगा सारी सुविधाओं के साथ, ठीक है, कंप्लीट तैयारी। और अगर आप लोग सीपीओ मेंस का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं या CGL mains का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, पेड कोर्स जिसमें मैं आपको डेली ग्रुप में टारगेट भी देता हूं, तो आप भाई साहब यहां पे आके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। सीपीओ मेंस मास्टर बैच है, ऐसे ही CGL mains मास्टर बैच है, ठीक है। क्रैश कोर्स अलग है, मास्टर बैच अलग है, इसमें डाउट्स भी मिलते हैं आपको और इसमें आप लोगों को क्या है कि टारगेट भी मिलता है, सब कुछ मिलता है, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर्स आपके पास यहाँ पे है। ये हमारा OPEN STUDY APP है, OPEN STUDY APP dot com website है हमारी, और ओपन स्टडी गुरुकुल टेलीग्राम चैनल है, ये जरूर ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे पीडीएफ मिलती है आपको, ठीक है। और साथ के साथ englishbyaniljadon टेलीग्राम चैनल आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे भी आपको रेगुलर पीडीएफ और क्विजेस मिलते हैं।